नमस्कार नियूज नेशन आप देख रहे हैं आपके साथ मैं हूँ विद्धेनाद जाब भोपाल से बीजेपी उम्मीदवार साधवी प्रग्या एक बार फिर अपने बयानों की वज़े से विवादों में घर गई हैं उनके तीखे बयानों पर चुनाव आयोग ने उनसे जवाब तलब किया है कैसे उनका एक और बयान खुद उनके लिए गले की फास बन गया है आपको दिखाते हैं विवादों में घरी साधवी प्रग्या ठाकुर तीखे बयानों पर चुनाव आयोग हुआ सख्त भुपाल में कॉंग्रेस के दिगज निता दिगविजे सिंग के खिलाफ बीजेपी ने साधवी प्रग्या ठाकुर को चुनाव मैदान में उतार कर वकाबले को दल्चस्प तो बना दिया लेकिन साधवी के बयानों से पार्टी के लिए मुश्किलें भी खड़ी हो रही है पहले शहीद हैमंत करकरे पर उनके बयान ने पार्टी को खोबा सहच किया तो अब राम मंदिर पर उनकी विवादित बयान से रोधियों को बीजेपी पर हमले बोलने का मौका मिल गया है अगर उनकी सहयत जेल में रहने के लिए ठीक नहीं है तो उनकी तवियत अलेक्शन लणने के लिए ठीक कैसे हो सकती है एक इंटर्वियू में उन्होंने ये दावा कर सियासी पंडितों को हैरान कर दिया कि आयोध्या में उन्होंने विवादित धांचे को तोड़ने में मदद की थी जैसे ही इसकी जानकरी चुनाओ अयोग को मिली अयोग के अदिकारी हरकत में आ गए और उन्होंने नोटिस जारी कर साधवी प्रग्या से उनके बयान पर सफाई माग ली साधवी प्रग्या ने चुनाओ अयोग को नोटिस का जवाब भिज़ दिया है लेकिन प्रेस कॉंसरेंस में एक बार फिर साधवी अपने बयान को दोराती हुई नजर आई साधवी के विवादित बयानों पर मचे सियासी संगराम के बीच मध्य प्रदेश के पूर मुख्यमंतरी शिवरा सिंग चोहान एक्शन में नजर आए उन्होंने साधवी प्रेग्या ठाकुर को तलब कर विवादित बयानों से बचने की सलहा दी इस बीच साधवी प्रेग्या को चुनाव आयोग ने बड़ी रहत दी है आयोग ने कॉंग्रेस के उस अपील को खारिज कर दिया जिसमें कॉंग्रेस ने साधवी प्रेग्या के चुनाव लड़ने पर रुक लगाने की मांग की थी नियूज नेशन से बातचीत में साधवी से खुश भी नजर आई जो कॉंग्रिस ने चुनावायोग में एक शिकायत की थी कि आप चुनाव नहीं लड़ सकती वो आज रिजेक्ट कर दी गई चुनावायोग क्या सभी ऐसा करेंगे आपको बता दें कि भोपाल से अपनी उम्मीदवारी के एलान के बाद से साधवी प्रग्याख खासी सुर्ख्यों में है पहले उन्होंने अपने विरोधी दिगविजे सिंग से लेकर केई कॉंग्रिसी नेताओं पर जुबानी तीर छोड़े तो कभी भावक होकर अपना दर्द भी बया किया लेकिन विरोधियों पर निशाना साथते हुए कई बार कुछ ऐसा बोल गई जो बोल उनके लिए परेशानी का सबब बन गई साधवी प्रग्या के शहीद हिमंद करकरे पर दिये गए बयान पर विवाद खत्म होता नहीं नजर आ रहा है उनके बयान को सियासी विरोधी शहीद का अपमान बता रहे हलाकि विवाद बढ़ता देख साधवी ने माफी की भी मांग की थी लेकिन मामला खत्म होता नजर नहीं आ रहा है आज कॉंग्रेस के मन से सर्जिकल स्ट्राइक के हीरो रेटारेट लेटनेंट जरनल डे-स हुड़ा ने साधवी परवार की जब वो मुझे से पूछा तवाम सारे प्रशन करता था साधवी प्रग्या के शहीद हेमंद करकरे पर दिये इस बयान से सियासी भूचाल आ गया शहीद के अपमान को मुद्दा बना कर विरोधी दलो ने इसी भाने बीजेपी को घेरना शुरू किया तो वहीं इस बयान को लेकर सेना और सुरक्षा बनों का आख रोज भी सामने आया है आज कॉंग्रेस के मंच से सर्जिकल स्ट्राइक पार्ट एक के हीरो रिटार्ड लेटरेंट जनरल डियस हुड़ा ने ये मुद्दा उठाया और कहा कि किसी शहीद के बारे में इस तरह के बयान से बहुत दुख होता है फिर चाहे शहीद पुलिस फोर्स से हो या सेना से साधवी के इस बयान ने 2019 के मुखाबले में फ्रेंट फुट पर खेल रही बीजेपी को बैक फुट पर धेकेल दिया है पार्टी को इस पर सफाई जारी कर ये कहना पड़ा कि ये साधवी का नीजी बयान है पार्टी इससे इत्तिफाक नहीं रखती पार्टी पर दबाओ बढ़ता देख साधवी प्रग्या ठाकुने भी माफी मांगना ही बहतर समझा मैंने का ये मेरे घर की बात है घर में अगर किसी प्रकार की पीड़ा होती है तो हम अपने घर में निपट लेते हैं पर अगर बाहर कोई दुश्मन हमारे खुश हो रहे हैं तो मैं बिलकुल अपना बयान बापस लेती हूँ और शमा भी चाहती हूँ कि हमारे बयान से कभी भी देश के दुश्मन खुश न हो गया लेकिन मामला यही नहीं थमा, विपक्ष के हमले भी यही नहीं रुके साथ ही साथ चुनाव आयोग ने सादवी को नोटिस भेज कर आचार सहिता के उलंगन पर सफाई भी तलब की लेकिन बताय जा रहा है कि बीजेपी ने बले ही सादवी के बयान से किनारा कर लिया हो लेकिन पार्टी पूरी तरह उनके पीछे खड़ी है सादवी के बयान पर हुड़ा को आगे कर कॉंग्रेस ने एक बार फिर बीजेपी को घेरने की कोशिश की है और इसकी कार्ट ढूनकर कॉंग्रेस पर पलटवार करना बीजेपी के लिए मुश्किल भरा होगा टीम न्यूजनेशन बोपाल से कॉंग्रेस को मिदवार और MP के पूर्व सीम दिगवजय सिंग ने आज बोपाल को लेकर अपना विजन डॉक्यूमेंट पेश किया इस दोरान उन्होंने पूर्वी की शिवराज सरकार पर भी निशाना साधा और क्या क्या उन्होंने कहा अब देखिए भोपाल में साध्वी प्रग्या से मिल रही कड़ी चुनोती के बीच कॉंग्रेस उम्मिदवार दिगवजय सिंग जीत के लिए हर तरकीब आजमा रहे हैं अब चुनाओ की नईया को पार लगाने के लिए दिगवजय सिंग ने नया दाउं चला है उन्होंने भोपाल को वर्ल्ड क्लास सिटी बनाने का वादा किया है शहर के विकास को लेकर दिगवजय सिंग ने विजन डोकुमेंट जारी किया जिसमें भोपाल को टूरिस्ट हब बनाया जाएगा भोपाल से देश के बाकी शहरों के लिए उडानों की संख्या बढ़ाई जाएगी आसपास के बड़े शहरों को कॉलिडोर से जोड़ा जाएगा किसान सिटी फूर्ड प्रोसेसिंग यूनिट बनाई जाएगी वर्किंग वुमेन और स्टूरिंट के लिए छात्रवास की सुविदा मोहिया कराई जाएगी कला को एहमेद देते हुए आर्ट सिटी और फिल्म सिटी बनाई जाएगी बेरोजगारों को जॉब दिलाने के लिए भोपाल जॉब पोर्टल बनेगा इस दोरान दिग्गी ने पूर की शिवरास सरकार पर भी निशाना साथते हुए कहा कि शिवरास सरकार ने शहर के विकास को लेकर मास्टर प्लान नहीं पेश किया उनके माथिम से कमाई परोग दो जार पांच में मास्टर प्लान नहीं आया दो जार पंदरा में दस्ता लॉप फिर नहीं आया यह है भारती जंता पार्टन का विकास का पॉर्टल तो इससे पहले दिगविजे सिंग ने आज भोपाल पहुँचे शंकरा चारिये स्वामी सवरुपा नंद का आश्रवाद भी लिया इस दोरान उनके साथ बड़ी संक्या में समर्थगवी मौजूद रहे आपको बता दें कि बीजे पी ने भोपाल से दिगविजे सिंग के खलाफ कट्र हिंदुत की छवी रखने वाली साद्वी प्रग्या को मैदान में उतारा है यही वज़े ही कि दिगविजे सिंग सौफ्ट हिंदुत की राप पकड़कर मंदिर मंदिर और संतों के चरण पगड़ कर चुनावी वेतर्णी को पार करना चाहते हैं टीम निजनेशन लोग सभा के रण में राश्टरवाद और राश्ट्रे सुरक्षा पर काफी बहस हो रही है अगर यूँ कहा जाए कि राश्टरवाद चुनाव का प्रमुख मुद्दा बना हुआ है तो घलत नहीं होगा पीम नरेंदर मोदी चुनावी रैलियो में राश्टरवाद पर जोड़ देते देखे जा सकते हैं अब कॉंग्रेस राश्ट्रे सुरक्षा पर एक दसावेज लिखर आई है और इस दसावेज को पेश किया है आतंकी अड़ोपर्थ सर्जिकल स्ट्राइक के रणितिकार रहे लेटनेंट जनरल डी एस हुड़ान राश्ट्रवाद और राश्ट्रे सुरक्षा लोग सभा के मौझूदा रण में बीजेपी इस मुद्दे को जोर शोर से उचाल रही है अब बीजेपी को जवाब देने के लिए कॉंग्रेस ने बड़ी चाल चली है कॉंग्रेस ने राश्ट्रे सुरक्षा पर अपना दस्तावेश जारी क्या है सुरक्षित भारत के नाम से पेश किये गए इस विजन डॉक्यूमेंट के करता धरता है रिटाइड लेटन जनरल डी एस हुड़ा जिनकी देखरेक में भारते सेना ने 2016 में पीयोके में घुसका सर्जिकल स्ट्राइक को अंजाम दिया उन्हें इस मिशन का हीरो माना जाता है कॉंग्रेस मुख्याले में पूर्व केंद्रे मंत्री भी चिदमरम और जैराम रमेश जैसे दिगजों की मौजूदगी में डियेस हुड़ा ने दस्तावेश पेश किये रिपोर्ट में भारत की नेशनल सेक्यूर्टी को मजबूत बनाने के लिए पांच पिलर की बात कही गई है दुनिया में भारत की जगए कैसी होनी चाहिए पडोज सुरक्षित रहना चाहिए आंतरिक समस्याओं को कैसे सुलचाए जन सुरक्षा पर जोर सेना, आंतरिक्ष और साइबर सुरक्षा में अपनी क्षमता कैसे बढ़ाई जाए रिपोर्ट में इन मुद्दों पर जोर दिया गया है हमारी डिसकॉशन्स में हमने डिसाइड किया कि हमारी नैशनल सेक्यूर्टी स्ट्राटीजी के पांच पिलर्स होंगे जो सबसे पहला पिलर होगा वो है कि भारत विश्व में भारत की जगे कैसी होनी चाहिए राइट फुल प्लेस इन वर्ल्ड अफेर्स डिप्लोमाटिकली इंडिया बहुत अच्छा कर रहा है तो हमारी बाकी जो मेजर पावर्स हैं जैसे अमरीका है रश्या है चाइना है उनके साथ हमारे संबंध किस दिशा में चलने चाहिए पाकिस्तान के आतंकी अड़ो पर सर्चिकल स्ट्राइक के वक्त मुक्य रनितिकार रहे डीयस हुड़ा ने पाकिस्तान को घेडने और आतंकवाद को चढब से खत्म करने का अपना विजन भी बताया पाकिस्तान के साथ रिलेशन्स हम किस तरह से लॉंग टम बेसिस पर देखते हैं क्या हम चाहते हैं पाकिस्तान से किस तरह से अगर वो टेर्रिरिजम को सपोर्ट करता रहा तो किस तरह से उस पर दबाव बनाया जाए और हमारे बाकी नेबर्स जो हैं बंगलादेश, श्री लंका, इस ही आन के साथ हमारे संबन्ध किस प्रकार के होने चाहिए इस मौके पर मौझूद पूर्वगरी मंत्री पीचे दमरब ने कहा कि कॉंग्रेस ने इस दस्तावेज के जरिये कॉंग्रेस के राष्ट्रे सुरक्षा को लेकर अपनी नीती जाहिर कर दी है और सत्ता में आने पर इस पर अमल किया जाएगा कॉंग्रेस ने बेरोजगारी, नोटबंदी और किसानों की समस्या के बहाने बीजेपी पर तंजकसा और सीमा पर सुरक्षा पर जोर दिया हमारी देश भक्ती क्या है? नोकरी विनाज देश भक्ती नहीं है, नोटबंदी देश भक्ती नहीं है, लोगों को बेरोजगार बनाना देश भक्ती नहीं है, किसानों को पीडित करना देश भक्ती नहीं है, असली देश भक्ती वो है, हाँ सीमा पर सुरक्षा होना डियेस हुड़ा के दस्तावेज के साथ कॉंग्रेस का आनव बड़ा सियासी दाव है। और कॉंग्रेस के साथ गट जोड नहीं होने की कसक भी दिखाई दे रही है। पृत्वी राज सिंग को अमिद्वार बनाया गया है। वहीं करनाल से वकील कृष्ण कुमार आपके टिकट पर चुनाव लडेंगे। प्रेस कॉंफरेंस में ये भी एलान किया गया है कि दोनों दलों के नेता मिलकर चुनाव प्रचार करेंगे। जुआइंट मेगा रोड सो का प्लान हमने किया है जिसमें दिल्ली के मुख्यमंतरी और आमादमी पार्टी के राष्टी सेयोजा करविंद के जरिवाल जी और जेजेपी के राष्टी अध्यक्ष दुसेंच चौटाला जी और साथी साथ तमाम नेतागण दोनों पार्टी के इस दो मेगा रोड सो में सामिल होंगे दरिसलाम आदमी पार्टी दिल्ली के साथ साथ हर्याना और चंडीगड की सीटों पर कॉंग्रेस का साथ गठ बंदन की उम्मीदे पाले हुई थी लेकिन कॉंग्रेस दिल्ली को छोड़कर बाकी राजियों में आप से गठ जोड क के बावजूद भी अपने बात से पीछे हट गई है आम आदमी पार्टी और जन्रायक जनता पार्टी ने लोगसभा चुनाओ 2019 के लिए हर्याना में गजबंदन किया है इसके तहत साथ सीटों पर जेजेपी और तीन सीटों पर आम आदमी पार्टी चुनाओ लड़ रही ह और इससे राजकुमार चौहन के समर्थक नाराज हो गए है आज वो सड़कों पर उतर आए प्रदर्शन किया कौंगरस अधिक चुराहूल गांदी के घर के बाहर जम कर इन समर्थकों ने प्रदर्शन की नारे बाजी की राजकुमार चौहन के समर्थक हैं जिन्हें आप कौंगरस में टिकट बटवारी की लड़ाई अब सड़क पर दिखाई पड़ रही है राहूल गांदी के घर के बाहर इस वक्त तमाम कौंगरसी कारकरता हंगामा कर रहे हैं प्रदर्शन कर रहे हैं एक प्रत्याशी को टिकट देने के लिए हंगामा किया जा रहा है आरोप यह लगाया जा रहा है कि उनके लाके में नौर्थ वेस्ट में एक बाहरी कैंडिडेट को उतारने के कोशिश कर रही है लेकिन यह सभी लोग एक प्रत्याशी राजकुमार चौहान के पक्ष में लगाता नारेवाजी कर रहे हैं और कह रहे हैं कि उन्हीं को वहां से रहते हैं और विकास पुरुष हैं उन्होंने दिल्ली का विकास किया है और राजेस लिलोटिया जो है हमेशा पैराशूट से आये हैं पहले वह यूथ कांवरस के अधैक्स बने तब भी पैराशूट साय से किसी युवा का हक चीना था जो सैक्ड़े युवा काम कर रहे थ हैं यहां अपने नेदाव पर लगाये जा रहे हैं कि जिन लोगों को पास जिम्मेदारी थी कैडिडेट चुनने की उन्होंने गलत तरीके से कैडिडेट चुना तमाम महिलाएं भी आप यहां पर देख रही हैं और सभी यहां पर शामिल हैं क्या डिमांड है आप लोगी एक लोकल लीडर है नॉर्थ इस इस इलाके के और कहा ये जा रहा है कि उनको ही टिकर दिया जाए जिन लोगों पास जिम्मेदारी थी उन्होंने इसमें धानली की है ऐसा है कारकरता आरोप लगा रहे हैं फुल मिलाकर चुनाओं के वक्त में कॉंग्रेस में इस तरह से कारकरता का अपने ही निता की विरोध में सक्कों पतरना ये काफी सवाल खड़े करता है दिलने से विडियो जानलिस जैराम यादों के साथ मनीश अरस या नियूज नेशन यूपी के बारा बंकी में कॉंग्रेस प्रत्याशी तनुज पुनिया ने जिला प्रशासन पर सवाल खड़े की हैं उन्होंने स्थानिय जिला प्रशासन पर भेदभाव करने का आरूप लगा है क्या किया रहे हैं वो आपको सुनवाते है चुनावी दोर में नेताओं का एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप के हमले और तेज हो गए है मामला यूपी के बारा बंकी का है यहां कॉंग्रेस के प्रत्याशी तनुज पुनिया ने भेदभाव का रोप लगा कर जिला प्रशासन पर उंगली उठाई है पुनिया का इलजाम है कि जिला प्रशासन के आलाफ सर प्रदेश सरकार के इशारे पर काम कर रहे है पुनिया का ये भी आरोप है कि उनके पास दो सेट थे इसके बावजूद उनके साथ सिर्फ चार समर्थकों को अंदर जाने दिया गया पुनिया ने इसकी शिकाय चुनावायोग से की है वहें प्रशासन के आलाधिकारी आरोपों को गलत बताते हुए किदर भाजबा प्रत्याशी का आरोप है की ऐसे अधिकारियों की मौझूदगी में निश्पक्ष मतदान की उम्मीद नहीं की जा सकती लेहाजा चुनाव आयो को इन्हें ततकाल जिले से हटाना चाहिए टीम न्यूस नेशन